यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें। नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। भारत के रहने वाले कुछ तथाकथित सेकुलरिस्ट लोग, या जिनको हम कहें कि भारत में रहने वाले मुसलमान, ये कहते हैं कि वो भारत के हैं, ये कहते हैं कि नहीं टेरर की कोई धर्म नहीं होती, कोई जाति नहीं होता, कोई संप्रदाय नहीं होता। अभी Delhi में 15 अगस्त को जो विस्फोट करने वाले अबू यूसुफ की गिरफ्तारी हुई है, जो UTTER PRADESH के बलरामपुर का रहने वाला है, हम सब जानते हैं कि बलरामपुर, गोंडा और फैज़ाबाद ये एरिया मुसलमानों का, या बहराइच, बाराबंकी, ये मुसलमानों के कैप्चर में आ चुका है। इन जगहों पर आप अगर जाएंगे तो वहाँ पर आपको चांद तारे के झंडे आसानी से दिखाई दिए जा सकते हैं। आप पूरे पूरे एरिए में चांद छत पर टंगा दिखाई दे सकता है, हरे झंडे आपको वहाँ गेटों पर दिखाई दे सकते हैं। UTTER PRADESH में सरकार बदल गई। सरकार के बदलने का नतीजा ये निकला कि UTTER PRADESH में घटनाओं की कमी आई। UTTER PRADESH बड़ी सख्ती से उसको डील कर रहा है, लेकिन फिर भी इस प्रकार के लोग विदेशों से कनेक्शन किए हुए हैं। इनकी विदेश यात्राओं में जब ये सऊदीया जाते हैं या ये खाड़ी के देशों में जाते हैं और वहाँ जाने के बाद इनको जो इनके आका मिलते हैं, जैसे आ, यूसुफ अल हिंदी जो सीरिया में मारा गया और आईएसआईएस का एक बड़ा सरगना था, उसके मारे जाने के बाद पाकिस्तान स्थित एक टेररिस्ट से ये गवर्न हो रहा था जिसका नाम हफ्जा, अबू हफ्जा था। इसके पास प्रेशर कुकर के बॉम्ब मिले हैं, आईईडी मिला है, इसके पास आत्मघाती बेल्ट मिली है, कुछ पासपोर्ट मिले हैं जो इसने अपनी बीवी और चार बच्चों के नाम बनवा कर रखे हैं। ये यहाँ पर विस्फोट करने के बाद विदेश में भागने की फिराक में था। अभी भारत में जो लोग कहते हैं कि वो संप्रदाय का कोई ये ये टेरर का कोई संप्रदाय नहीं होता, ये उनको सोचना पड़ेगा कि अगर टेरर का कोई संप्रदाय नहीं होता तो ये टेररिस्ट कहाँ से आते हैं और ये टेररिस्ट आईएसआईएस या आईएसआईएल या पाकिस्तानी कनेक्शन कैसे निकलता है और किस प्रकार से पकड़े जाते हैं। अब आप सोच सकते हैं कि 15 अगस्त को ये बड़ा धमाका करने की फिराक में था। अगर 15 अगस्त को ये बड़ा धमाका कर लेता, सिक्योरिटी फोर्सेज इतनी स्ट्रांग हैं आज भारत में कि वो नहीं कर पाया, और दूसरा उसके आका भी दोनों के दोनों जिनसे वो गवर्न हो रहा था उनकी मृत्यु हो गई, एक को सीरिया में मरा और दूसरा दूसरी घटना में मला मरा अफगानिस्तान में, तो फिर इसलिए ये डायरेक्शन नहीं पा पाया था। लेकिन अगर ईश्वर न करता, ईश्वर अगर ऐसा एक्टिव ना होते तो फिर ये हमारे यहाँ एक बड़ा विस्फोट करता और पूरे देश में एक भगदड़ मचाता।
इन विषयों पर जब तबलीगी लोग यहाँ पर आते हैं, तबलीगियों का यहाँ पर बवंडर लगता है, तो इस बीच में एक खबर आती है कि औरंगाबाद कोर्ट ने तबलीगियों के बारे में एक बड़ा स्टेटमेंट दिया। औरंगाबाद कोर्ट ने एफआईआर खारिज की। एक 25-27 तबलीगियों के खिलाफ एफआईआर वहाँ पर थी कि आप भारत में गलत तरीके से घुसे। छः उसमें से हिंदुस्तान के मुसलमान भी थे जिनके खिलाफ एफआईआर की। उन्होंने गलत तरीके से कि इन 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 तबलीगियों को जो विदेशों से आए थे इनको अपने यहाँ शरण दी हुई थी। भारत सरकार की चेतावनी के बावजूद इन्होंने शरण दी हुई थी। दूसरा, इसमें वो मस्जिद जो ट्रस्ट की मस्जिद है, उन मस्जिद में रुकाए गए थे, तो ट्रस्टी ट्रस्टियों ने हाई कोर्ट में फाइल किया था कि एफआईआर क्वैश की जाए और एफआईआर क्वैश करके इनको छोड़ा जाए। हमारे कोर्ट ने, औरंगाबाद कोर्ट ने वो एफआईआर क्वैश की और क्वैश करने के साथ साथ बड़ी मार्मिक टिप्पणी की। एफआईआर क्वैश करने तक ठीक था ऑनरेबल कोर्ट का कि भाई एफआईआर में उनको नहीं मिला मिला, लेकिन उन्होंने जो टिप्पणी की, जो उसकी रीजनिंग बताई, उसमें उन्होंने कहा कि तबलीगियों के कार्यक्रम तो भारत में पचास वर्ष से चल रहे हैं और पचास वर्ष से कार्यक्रम चल रहे हैं, पचास वर्ष से लोग यहाँ पर आ भी रहे हैं, वो कार्यक्रमों में शामिल भी हो रहे हैं। So how it makes the crime, ये क्राइम कैसे बनाता है? हाँ, मैं समझ नहीं पाया कि ऑनरेबल कोर्ट ने इसमें क्या देखा। पचास साल से अगर कोई व्यक्ति यहाँ पर अंदर गतिविधियाँ चला रहा हो या मोर देन फिफ्टी ईयर्स से यहाँ गतिविधियाँ चला रहा हो, आज पकड़ा जाता है तो क्या फिफ्टी ईयर्स की गतिविधियों के आधार पर आज उसको ये कहा जा सकता है कि ये गतिविधि चूँकि लंबे समय से चला रहे हैं, that is why they may not be the criminal, कि वो क्रिमिनल नहीं है। साथ में ये भी कहा कोर्ट ने टिप्पणी की कि सी ए ए और एन आर सी का जो चल रहा था देश में, उसमें इस्लामिक लोगों को अंडर प्रेशर लेने के लिए और इस्लामिक जो जो मुस्लिम फेथ को फॉलो करने वाले लोग हैं उनको अंडर कंट्रोल करने के लिए या उनको प्रेशर में लेने के लिए तबलीगियों के खिलाफ कार्रवाइयाँ हुई हैं ताकि मुस्लिम समुदाय बड़ा डर कर छुप कर रहे और बड़ा बच कर रहे। सरकार, महाराष्ट्र सरकार की बात है, उन्होंने कहा महाराष्ट्र सरकार की ये एक्टिविटी स्वीकार नहीं की जा सकती, ये एक्टिविटी देश के सेकुलर स्ट्रक्चर के खिलाफ जाती है। औरंगाबाद हाई कोर्ट ने साथ में ये भी कहा कि महाराष्ट्र सरकार इस प्रकार की कोई एक्टिविटी नहीं कर सकती है। कोई भी भारत में आता है वो कहाँ जाता है, किस प्रकार से जाता है, भारत के कल्चर को समझना चाहता है, भारत के कल्चर को समझने के लिए अगर वो कहीं पर जाता है, किसी धार्मिक कार्यक्रम में शामिल होता है, तो ऐसा कोई प्रोहिबिशन भारत में नहीं है। मैं आपको बता दूं कि इस प्रकार के ही मामले ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट तक जा चुके हैं। कुछ कोलकाता से गए, कुछ UTTER PRADEsh से गए, कुछ Delhi से गए, और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में भी वीज़ा का उल्लंघन माना।
और उन मामलों को प्ली ऑफ बार्गेनिंग, मैंने पीछे उसकी पूरी रिपोर्टिंग की थी कि साकेत कोर्ट में, Delhi की साकेत कोर्ट में प्ली ऑफ बार्गेनिंग यानी कि उनको गिल्टी ठहराया गया वीज़ा के नियमों का, कि वीज़ा के नियमों का उल्लंघन किया गया, उसकी अपील हाईकोर्ट गई, Delhi हाईकोर्ट गई, और उसके बाद उसकी अपील ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट गई, और सुप्रीम कोर्ट में भी ये एफिडेविट लगाया गया कि हम साकेत कोर्ट में जाकर इसकी माफ़ी मांगने को तैयार हैं, हमने वीज़ा का उल्लंघन किया, क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने इस मामले में इन लोगों को 10 वर्ष, अगले 10 वर्ष के लिए भारत में एंट्री मारने के लिए बैन लगा दिया था। इसका भी केस ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। इस बीच में औरंगाबाद हाई कोर्ट का ऐसा स्टेटमेंट आना, रीजनिंग कुछ भी हो सकती है, एफआईआर क्वैश की कोई समस्या नहीं है, कोर्ट के पास राइट है, कोर्ट लीगली उसको अपने अपने हिसाब से प्रोस्पेक्टिव, लेकिन जब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में प्ली ऑफ बार्गेनिंग का केस चल चुका है, प्ली ऑफ बार्गेनिंग के लिए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने अनुमति दे दी, उस अनुमति के बाद वो तबलीगी वहाँ साकेत कोर्ट में जाने के लिए तैयार हैं और वहाँ माफ़ी मांगने के लिए तैयार हैं, तो what was wrong in the Maharashtra? FIR हुई थी, उस पर इन्वेस्टिगेशन पूरा हो जाना चाहिए था। जनरली हमारा रूल ये है कि कभी भी कोई एफआईआर होती है तो उस पर इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट होता है, इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट होने के बाद उस पर चार्जशीट लगती है और चार्जशीट लगने के बाद उस पर ट्रायल चलता है, और अगर उसमें बहुत कुछ नहीं है तो उसका एक समरी ट्रायल चलाकर उसको डिस्पोज कर दिया जाता है। इस प्रकार के केसेस Delhi ने भी इसी प्रकार डिस्पोज किए, कोलकाता में इस प्रकार डिस्पोज, डिस्पोज हुए, UTTER PRADESH में इस प्रकार से डिस्पोज हुए। और जब हमारा हाई कोर्ट ये कहे कि भारत में सेकुलरिज्म स्ट्रक्चर है, तो मुझे लगता है कि हमको ये जो अभी की घटनाएं हैं, अबू यूसुफ जैसे लोगों की जो बलरामपुर से आए और स्वतंत्रता आंदोलन में वो इसलिए सिर्फ बॉम्ब लगाना चाहते थे क्योंकि ये भारत जो है वो हिंदुओं के हाथ में क्यों आ गया और ये इस्लाम से अंग्रेजों ने लिया, इस्लाम को क्यों नहीं, ऐसी विचारधारा रखने वाले लोग अगर हमारे देश में हैं तो उस पर क्या इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं होना चाहिए? जब इस्लामिक चरमपंथ भारत में अपने मैक्सिमम स्टेटस पर पहुंच गया हो, जब इस्लामिक लोग अपने आदर्शों से भटक गए हों, इवन आदर्श ही कोई ना बनाए हों, तो ऐसी परिस्थिति में इस प्रकार की टिप्पणियां हमको फिर से उस पर पुनर्विचार करना चाहिए और एटलीस्ट इन्वेस्टिगेशन तो कंप्लीट होनी ही चाहिए। समरी ट्रायल चलाना होता तो समरी ट्रायल चलाना चाहिए और नहीं तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का रिस्पेक्ट तो करना ही चाहिए। ये तो होना ही चाहिए कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इस प्रकार के केसेस में प्ली ऑफ बार्गेनिंग की अनुमति दी है। हाँ, ये गलती किसकी हो सकती है? ये गलतियां हो सकती है महाराष्ट्र सरकार की कि एफआईआर लिखने के बाद, चूंकि केंद्र ने कहा था इसलिए एफआईआर लिखने के बाद उन्होंने उस पर इन्वेस्टिगेशन टाइम पर कंप्लीट नहीं किया।
उन्होंने उनके खिलाफ चार्जशीट नहीं लगाई, जिसका नतीजा निकला कि केस डिले हो गया और डिले होते होते इतना डिले हो गया कि हाई कोर्ट में उसके खिलाफ केस पहुंच गया और हाई कोर्ट ने बहुत सारी रीजनें और भी दी होंगी, क्योंकि delay of FIR, delay of investigation, not completion of investigation within the time, ये बहुत सारे विषय रहते हैं जिनमें कोर्ट ये प्रिज्यूम करता है कि आपके पास कोई मटेरियल इनके खिलाफ नहीं था, इसलिए आपकी इन्वेस्टिगेशन में इतना डिले हुआ कि विद इन टाइम आप चार्जशीट नहीं लगा पाए। ये कारण रहते हैं। लेकिन जैसा मैंने कहा कि कोर्ट की टिप्पणी भी इसके साथ आई कि भारत में आ, मुस्लिम को दबाने के लिए भी ऐसा हो सकता है। महाराष्ट्र सरकार ने समय पर चार्जशीट नहीं लगाई, केस को अच्छे से लड़ा नहीं, कोर्ट में तथ्यों को प्रेजेंट नहीं किया और तथ्यों को प्रेजेंट ना करने का नतीजा निकला कि हाई कोर्ट ने अपनी टिप्पणी, जो उनके सामने आया होगा, जो विषय उनके सामने रखा गया होगा, जिस प्रकार से रखा गया होगा, उस पर कोर्ट ने अपनी टिप्पणी दी और टिप्पणी देने के बाद उन्होंने उसको डिस्पोज ऑफ कर दिया और एफआईआर को क्वैश कर दिया। मुझे लगता है इन सभी विषयों पर भी हमको सबको विचार करना पड़ेगा, तभी हमारे देश में कुछ काम हम सही से कर पाएंगे। Thank you.
इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि लॉ स्टूडेंट्स को, लॉयर्स को और आम आदमी जो लॉ जानना चाहता है वो पेड क्लासेस का लाभ ले सकता है।